Actor Ranveer Singh को हाल ही में एयरपोर्ट पे स्पॉट किया गया। इस दौरान उन्होंने सुनिश्चित किया कि उनके don थ्री का लुक जरा भी लीक ना हो। रणवीर सिंह ने शाहरुख खान को नए डॉन के रूप में रिप्लेस किया है, जिसका निर्देशन फरहान अख्तर कर रहे हैं। जबकि फरहान अख्तर ने वीडियो टीजर के जरिए रणवीर सिंह के नए डॉन के रूप में झलक शेयर कर दी है। लेकिन रणवीर सिंह फिल्म के लिए अपने नए लुक को सभी से छुपा रहे हैं। एयरपोर्ट पर रणवीर सिंह को देखने के बाद अंदाजा लगाया जा रहा है कि एक्टर फिल्म से अपने लुक के बारे में अभी फैंस को नहीं बताना चाहते हैं। ऐसे में उन्होंने चेहरे को मास्क, हुडी और सनग्लासेस से पूरी तरह से छुपाया हुआ है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि रणवीर सिंह पूरी तरह से ऑल ब्लैक लुक में नजर आ रहे हैं। उन्होंने काले रंग की ट्राउजर, काले रंग की टी शर्ट और काले रंग की हुडी पहने देखा जा सकता है। उन्होंने अपने चेहरे पे मास्क और काले रंग के सनग्लासेस भी लगाए हुए हैं। रणवीर ने अपने इस ऑल ब्लैक लुक के साथ व्हाइट कलर के स्नीकर्स कैरी किए हैं। एयरपोर्ट से बाहर निकलते हुए रणवीर सिंह ने पैपराजी को पोस्ट तो दिए, लेकिन अपना चेहरा जरा भी रिवील नहीं होने दिया। don थ्री में शाहरुख खान की रिप्लेसमेंट के रूप में रणवीर सिंह की कास्टिंग कई लोगों के लिए आश्चर्य की बात थी। सोशल मीडिया पर एक वर्ग इस बात से नाखुश था कि शाहरुख खान फ्रेंचाइजी में वापसी नहीं कर रहे हैं। हालांकि रणवीर सिंह ने वादा किया है कि वो इस भूमिका में अपना पूरा एफर्ट लगाएंगे।